तो हेलो फ्रेंड्स, आज फिर से एक नए वीडियो में आपका स्वागत है और आज मैं आपको बताने वाला हूं कि 2024 का आयुष्मान कार्ड का नया लिस्ट जारी हो चुका है। तो आपको अपना नाम नाम कैसे सर्च मारना है और पूरे मोहल्ले का नाम सर्च मार सकते हैं, पूरे पंचायत का नाम सर्च मार सकते हैं। तो कैसे मारना है, चलिए मैं लाइव चेक करके दिखाता हूँ आपको कि कैसे आपको अपना लिस्ट में नाम चेक करना है, आपका नाम है या नहीं है। तो चलते हैं। अगर इस चैनल पर अगर आप पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि इसी तरह की अपडेट मैं आपको वीडियो के माध्यम से देता रहता हूँ कंटिन्यू। तो चलते हैं अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पे और उसे कैसे सर्च मारना है। चलिए किसी भी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और उसमें आपको लिखना है beneficiary dot N H A, कुछ इस तरह से लिखना है आपको। देख सकते हैं beneficiary dot N H A dot go dot in पे क्लिक करना है। तो यहाँ देख सकते हैं कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के सामने आ जाएगा आपको, एक बेनिफिशियरी और दूसरा ऑपरेटर। तो आप खुद का करना चाहते हैं खुद से ही मोबाइल के नंबर से, तो तो बेनिफिशियरी पे क्लिक करना है। ये ऑपरेटर जो है ऑनलाइन जो काम करते हैं, सीएससी चालक है उन लोगों के लिए। तो मोबाइल नंबर डालना है और वेरीफाई पे क्लिक करना है। तो वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद यहाँ ग्रीन टिक लग जाएगा और आपके एक मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आ जाएगा। तो ओटीपी यहाँ पे सबमिट कर देना है और नीचे कैप्चर डालना है। कैप्चर डालने के बाद यहाँ लॉगिन हाईलाइट हो जाएगा, तो इस पर क्लिक कर देना है आपको, लॉगिन सिंपली कर देना है। तो यहाँ से आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है और स्कीम में पीएमजीवाई ही रहने देना है, यही वाला रहने देना है। उसके बाद आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, ज़िला। और उसके बाद आपको यहाँ पे, आप गांव में रहते हैं तो रूरल सेलेक्ट करना है, रूरल। और अगर आप शहर में रहते हैं तो अर्बन सेलेक्ट करना है। तो मैं गांव में रहता हूं तो मैं रूरल सेलेक्ट करूंगा। अगर आप शहर में रहते हैं तो अर्बन सेलेक्ट करना है। तो कुछ इस तरह से आपको फिर उसके बाद सब डिवी सब डिस्ट्रिक्ट जिसे ब्लॉक कहते हैं, आपका ब्लॉक कौन सा है, ब्लॉक सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको ब्लॉक सेलेक्ट करने के बाद यहाँ विलेज का नाम जो भी होगा उसमें डाल देना है। अपने विलेज का नाम डालने के बाद यहाँ पे सर्च पे क्लिक करना है। तो सर्च पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपका इंटरफेस खुल के सामने आ जाएगा, लिस्ट नया वाला। अगर यहाँ देख लेंगे कि मेरा नाम इसमें नहीं है तो यहाँ पे देख सकते हैं जिनका नाम मैं ढूंढ रहा हूँ ये ऊपर में ऊपर में ही है, ये वाला नाम है मेरा।
तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और उसके बाद इस लिस्ट में अगर आपका नाम ना मिले तो यहाँ पे आना है, यहाँ से एक दो पे भी क्लिक कर सकते हैं या फिर लम अगर नहीं तो एरो पे क्लिक करके आप दूसरा पेज पे जा सकते हैं। तो देख सकते हैं कुछ इसी तरह से आपको अपना नाम सर्च कर लेना है लिस्ट में। लिस्ट में नाम सर्च करने के बाद आपका मिल ही जाएगा, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों का इस बार आया है लिस्ट में नया ना, नाम जुड़ के। तो ये देख सकते हैं कुछ इस तरह से आप आगे बढ़ सकते हैं। एरो पे क्लिक करेंगे तो न्यू पेज आता जाएगा यहाँ से। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, एक वेरीफाई है, एक आइडेंटिफाई है और एक अनआइडेंटिफाई है। तो इन तीन चीज़ों का भी मैं मतलब समझा देता हूँ आपको। तो जिनका वेरीफाई है उनका समझ लो कि वो बनवा चुका है, वो ब, वो वो पर्सन बनवा चुका है अपना। अनआइडेंटिफाई है इसका भी मतलब मैं बताने वाला हूँ, और आइडेंटिफाई है उसका ही बताने वाला हूँ। तो अनआइडेंटिफाई वाले लोगों का क्या है, यहाँ पे क्लिक जैसे ही आप करेंगे तो यहाँ पे लिखेगा for unidentify user your cannot authorize authentication beneficiary, मतलब इनका अभी अप्रूवल नहीं है, अप्रूवल नहीं आया है, तो इनका अभी नहीं बन सकता है। तो हम ओके करते हैं और चलते हैं आइडेंटिफाई वाले तो आइडेंटिफाई वाले पे क्लिक करना है केवाईसी पे, और उसके बाद वेरीफाई करेंगे तो कुछ इस तरह से फिर खुल के सामने आ जाएगा आपके। ओटीपी यहाँ डाल डालना पड़ेगा, दो ओटीपी आएगा, एक आधार ओटीपी और एक बेनिफिशियरी ओटीपी। मोबाइल ओटीपी, तो आधार वाला ओटीपी आपको यहाँ डालना है और एक मोबाइल वाला ओटीपी जो इस पोर्टल से आएगा इस पर डालना है। वो दोनों डालने के बाद ऑथेंटिकेशन कर देना है और आपको ओटीपी से अगर बनाना है तो ओटीपी से सबमिट करके बनाना होगा, ओटीपी से केवाईसी करना होगा। अगर आपको फिंगरप्रिंट से से बनाना है तो फिंगर आधार फिंगरप्रिंट सेलेक्ट करेंगे तो कुछ इस तरह से आपको ऑप्शन दे देगा। तो उसके बाद ये सर्च करेगा अपना डिवाइस, मर्फो मंत्रा सर्च करेगा और उसके बाद आपको कंप्लीट प्रोसेस करके आपको बना लेना है अपना।